अपने से कोई डमरू बजा ली, अपने से पीठ ठोक ली तो वो का लाइन ऑर्डर ओकरा से ठीक हो गई बा का? मोहम्मदपुर जो बेनीपट्टी जो जगह है मधुबनी में, उसको नरसंहार न कहब का यार? वो का कहाई, वो हत्या कहाई? अरे स्वर्ण आयोग जाए इनका भाण में दिखाने के लिए, इनका बहुत सा आयोग बना हुआ है कागज पर, कब किसकी हत्या हो जाएगी, कब तेरी हत्या हो जाएगा, कब मेरा हत्या हो जाएगा, इसकी कोई गारंटी है क्या? आज क्या हो गया? आज तो एमएलसी बन गया बारह, कहाँ चला गया उनका लड़का, कहाँ चला गया रघुवंश बाबू का पार्थिव शरीर? 2004 में एक लाख चौवन हजार अपराध दर्ज किए गए और पिछले वर्ष दो लाख उनसठ हजार अपराध हुए हैं। कहाँ पड़े हुए हैं? Bihar में कानून दो तरह से काम करता है, एक सत्ताधारी पार्टी के इशारे पर करता है और एक का कोई रहनुमा नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप लाइव सिटीज देख रहे हैं। Bihar में इन दिनों अपराध का ग्राफ रेट जो है वो काफ़ी बढ़ चुका है। हालांकि दावे किए जा रहे हैं प्रशासन की ओर से कि लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक जो है वो हो रही है। मुख्यमंत्री nitish kumar भी कई बार अपने बयानों के माध्यम से कहते रहे हैं कि अपराधी अपराध करके बच नहीं सकता है Bihar में। आज हम चर्चा कर रहे हैं इस वीडियो में उस घटना की। घटना होली के दिन की है, जब आप अपने घरों में रंगों का त्यौहार मना रहे थे, होली का त्यौहार मना रहे थे। उस दिन मधुबनी में खबर निकल के आई कि मोहम्मदपुर गांव में छः लोगों पर अंधाधुंध फायरिंग की गई, जिसमें से पांच लोग जो हैं वो मारे जा चुके हैं। एक व्यक्ति जो है वो फिलहाल घायल है, वो भी काफ़ी बुरी तरीके से वो ज़ख्मी है, उसका इलाज चल रहा है। इस वक्त हमारे साथ आरजेडी के एमएलसी sunil singh हैं। मधुबनी से खबर निकल के आई होली के दिन जब सभी खुशियां मना रहे थे, लॉ एंड ऑर्डर की काफ़ी तारीफ़ की जा रही थी उससे पहले कि चुस्त है, तो ऐसे में क्या लगता है छः लोगों पर अंधाधुंध फायरिंग की जाती है, कहा जा रहा है कि वर्चस्व की लड़ाई है, तो कैसे देखते हैं? और भी Bihar में काफ़ी मर्डर हो रहा है।
लाइन ऑर्डर के तारीफ तू लोग जैसन पत्रकार करेला, जान जा, और कोई ना करे। अपने से कोई डमरू बजा ली, अपने से पीठ ठोक ली तो वो का लाइन ऑर्डर ओकरा से ठीक हो गई बा का? अरे भाई, दिन दहाड़े हत्या हो रहा है, आईजीएमएस के गेट पर हत्या हो रहा है, आप देख रहे हैं नरसंहार हो गया मोहम्मदपुर में।
नरसंहार, नरसंहार कहाँ हो गया?
अरे मोहम्मदपुर जो बेनीपट्टी जो जगह है मधुबनी में, उसको नरसंहार न कहब का यार? वो का कहाई, वो हत्या कहाई? एक आदमी के हत्या भइल बा, दो आदमी के हत्या आयल हुआ, तीन आदमी के हुआ है हत्या।
नहीं तो वो नरसंहार कैसे हो गया?
अरे तो तू ही बताओ ना कि नरसंहार का डिफिनेशन क्या होता है, नरसंहार क्या होता है? किसी एक समुदाय जो सरकारी, जिसको समझता है कि सरकारी जात है मेरा, उस समुदाय का हत्या हो जाएगा तो उसको नरसंहार माना जाएगा, और जो अपर कास्ट के लोगों का हत्या हो जाएगा तो उसको नरसंहार नहीं मानिएगा।
नहीं, आप अपर कास्ट की बात करें तो सवर्ण आयोग भी तो बना हुआ है ना इन सब चीज़ों को देखने के लिए।
अरे स्वर्ण आयोग जाए इनका भाण में दिखाने के लिए, इनका बहुत सा आयोग बना हुआ है कागज पर, आप कहाँ पड़े हुए हैं? नीतीश जी का काम जो हो रहा है, सरकार का जो ढकोसलाबाजी चल रहा है प्रत्येक क्षेत्र में, दिन दहाड़े अपराध हो रहा है, लगातार अपराध बढ़ता जा रहा है, कब किसकी हत्या हो जाएगी, कब तेरी हत्या हो जाएगा, कब मेरा हत्या हो जाएगा, इसकी कोई गारंटी है क्या?
नहीं, आप, आपको तो सुरक्षाकर्मी भी मिले हुए तब भी आपको डर लग रहा है।
अरे छोड़िए सुरक्षाकर्मी यार, कौन सुरक्षाकर्मी होता है? एक बम पटाखा अगर फोड़ दे तो सबसे पहले सुरक्षाकर्मी भागेगा। आप कहाँ पड़े हुए हैं? कितने लोगों को, कितने सिपाही को आप ट्रेनिंग दिलवा रहे हैं?
जिस तरीके से आप कह रहे हैं नरसंहार की बातों को रख रहे हैं, हमने कई जगह पर पढ़ा भी है, अखबारों में भी लिखा हुआ है कि आठ लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है, ताबड़तोड़ छापेमारी की गई। मधुबनी की घटना की अगर बात करें,
अरे वो खाना पूरी किया जाता है। आप ऐसे समझ लीजिए कि अगर आज माननीय मुख्यमंत्री के स्वजातीय लोग का अगर एक दो का भी अगर हत्या होता तो पूरे Bihar का अमला जमला पुलिस मुख्यालय अगर पहुँच जाता वहाँ पर। और आज जहाँ छह हत्या हो गया मधुबनी में अपर कास्ट के लोगों का, तो वहाँ कोई सुनने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। आज कोई अपर कास्ट से भी कोई निरीह जात है क्या इस Bihar में? आप बात करते हैं सुशासन का, आप बात करते हैं माननीय nitish kumar जी का, आप बताइए एक चना, एक किलो चना का झाड़ उखाड़ने के चक्कर में आपको पता होगा कि बाराहाट थाने में मोहनपुर गांव पड़ता है, वहां एक अपर कास्ट के लोगों की हत्या कर दिया। कौन बोलने वाला है, कौन सुनने वाला है? कहाँ गया आपका स्वर्ण आयोग, कहाँ गया आपका जो अपर कास्ट के लिए आपने आयोग बनाया था? कौन आदमी वहां गया टीम बना करके?
हत्या हो रही है सही बात है, लेकिन क्या आप विपक्ष में तो आप राजनीति कर रहे हैं अपर कास्ट लो कास्ट करके?
देखिए, इसमें कोई राजनीति नहीं, हमारा कोई पार्टी राजनीति नहीं करता है। कोई भी जात का हो, कोई भी धर्म का हो, कोई भी पार्टी का हो, हत्या हत्या होता है। कोई व्यक्ति का अगर हत्या करते हैं, मनुष्य का हत्या होता है, लाल खून बहता है। यार आप क्या बात करते हैं? कोई Rajput हत्या में भी कोई Rajput Bhumihar और पंडित और लाला होता है क्या?
मधुबनी की जो घटना कह रहे हैं वहाँ पर उदाहरण जब आप दे रहे हैं तो उसमें छह लोग जो थे वो छह एक समाज के लोग।
अरे अपराधी बिल्कुल बेलगाम हो चुके हैं और जिस तरह से अपर कास्ट के लोगों का लगातार हत्या हो रहा है और सरकार कुंभकर्णी नींद सोया हुआ है, इन पूरे दुनिया के लोग जानते हैं कि अपर कास्ट के कितने बड़े दुश्मन हैं माननीय मुख्यमंत्री जी। ये किससे छुपा हुआ है? आप याद कीजिए स्वर्गीय रघुवंश बाबू के बारे में, जिस समय स्व-, स्वर्गीय रघुवंश बाबू का निधन हुआ उस समय लगा कि ये भाई से ज़्यादा बढ़ करके हो गए। आंसू रोते थे, नकली आंसू, लगता था कि आज ही उसके पुत्र को एमएलसी बना देंगे। क्या हुआ? उसमें तो चुनाव बाकी था, इसलिए ये लोग घड़ियाली आंसू बहा रहे थे उनके लिए। आप हद तो तब हो गया जिनका पूरा जीवन, पूरा सिद्धांत पर जीवन, जिसने अपना सिद्धांत और नीति के अनुसार अपना जिंदगी, पूरा जिंदगी जिया, और वो व्यक्ति के एक एक रग में राष्ट्रीय जनता दल था, ये उस व्यक्ति के रग रग में गरीब और गुरबा था, उस व्यक्ति का डेड बॉडी इन लोगों ने राष्ट्रीय जनता दल के कार्यालय में नहीं आने दिया और लगातार उनके पुत्र को प्रलोभन दिया गया कि आपको एमएलसी बनाया जा रहा है। आज क्या हो गया? आज तो एमएलसी बन गया बारह, कहाँ चला गया उनका लड़का, कहाँ चला गया रघुवंश बाबू का पार्थिव शरीर, आप बताइए हमको। और आप बात करते हैं सरकार का, सरकार जो मुखिया हैं वो मने मन खुश होते होंगे कि आज राजपूतों का हत्या हो रहा है, कल Bhumihar का हत्या हो रहा है, परसों लाला का हत्या हो रहा है, ब्राह्मणों का हत्या हो रहा है। ये तो उनके लिए खुशी की बात है।
समाज में समाज को तो एक तरह से भड़का रहे हैं ना इन जैसे बातों को।
बिल्कुल नहीं भड़का रहे हैं, हम पहले ही बोल चुके हैं कि कोई मनुष्य का हत्या होता है, चाहे वो किसी जात का है, वो मनुष्य है। कोई धर्म, कोई जाति, कोई पार्टी नहीं।
तो ये लोग तो अक्सर कहते हैं कि आपके ही राज्य में होता था नरसंहार, अब कहाँ होता है?
आपका कहाँ गया लाइन ऑर्डर? अभी नहीं हो रहा है क्या? ध्यान से समझिए, 2004 में एक लाख चौवन हजार अपराध दर्ज किए गए और पिछले वर्ष दो लाख उनसठ हजार अपराध हुए हैं। कहाँ पड़े हुए हैं? जबकि कोरोना का पीरियड था, चोर पॉकेटमार सारे लोग घर में छुपे हुए थे, हत्यारे घर में छुपे हुए थे, साधु सन्यासी लोग घर में छुपे हुए थे। तब मैं आपको बता रहा हूं कि दो लाख उनसठ हजार अपराध दर्ज किए गए। आप रिकॉर्ड पर बात कीजिए, आप उनके ढकोसलाबाजी पर मन नहीं जाइए। वो जो नया नया नियम बना रहे हैं कि हम आर्म फोर्स, नया आर्म फोर्स 2021 का जो विधेयक लाए हैं, वो क्या है? वो अपने दुश्मनों से साधने के लिए कि रातों रात अगर सुनील सिंह मेरे खिलाफ बोल रहा है तो बीएमपी को रात को उसके घर में घुसाओ और उसको उठा करके हाजत में जान मार दो, कोई बोलने वाला नहीं है, कोई कोर्ट में नहीं जाएगा, कोई मानवाधिकार में नहीं जाएगा।
तो इस तरह से बोल तो रहे हैं, आप तो, आप तो बोल ही तो रहे हैं इस तरह से।
हाँ, लगातार हम बोल रहे हैं, लगातार बोल रहे हैं, जो इनका जितना काला कानून है उसके विरुद्ध हम बोलते आए हैं और भविष्य में भी बोलते रहेंगे। मेरा आवाज को कुछ दाब देगा क्या? जो मैं सच्चाई बोल रहा हूं उसको कोई दाब नहीं सकता।
आप अभी भी अपने बात पर कायम है कि मधुबनी में जो घटना हुई छह लोगों की, उसे आप नरसंहार कहीं रूप देते हैं?
बिल्कुल नरसंहार है वो, बिल्कुल नरसंहार है। आप समझ लो यार कि जिस तरह से अपर कास्ट के लोगों का हत्या होते जा रहा है, कोई बोलने वाला है इस राज्य में?
अपराधी तो पकड़े जा रहे हैं ना।
कौन अपराधी? खाना पूरी किया जाता है कागज पर, आप नहीं जानते हैं, खाना पूरी किया जाता है। मोहनपुर बाराहाट जो बांका जिला में पड़ता है, बताइए मात्र आठ व्यक्ति का उसमें नाम है और मात्र एक व्यक्ति को आपने उसमें पकड़ा है। हम नाम नहीं लेना चाहते हैं कि कौन किस जात के लोग हैं अपराधी, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं कि किसने हत्या किया है। यह काम पुलिस का है, पुलिस क्या कर रही है, एसपी क्या कर रहे हैं, डीएम क्या कर रहे हैं, डीजी पुलिस क्या कर रहे हैं, कहाँ है इनका प्रशासन? Bihar में कानून दो तरह से काम करता है, एक सत्ताधारी पार्टी के इशारे पर करता है और एक का कोई रहनुमा नहीं है। आप मरिए जिंदा रहिए, उससे सरकार को कोई लेना देना नहीं है। यहाँ कानून दो तरह का काम करता है। जो माननीय nitish kumar जी बोलते हैं कि कानून अपना काम करता है, बिल्कुल काम नहीं करता है। जिस तरह से अपराध में वृद्धि होते चला जा रहा है, आपको कल्पना होगा कि तीन लाख से ज्यादा इस वर्ष अपराध दर्ज किए जाएंगे। मैं आपको बता रहा हूं गारंटी के साथ।
कुल मिलाकर आपका कहना सिर्फ सीधा बात यह है कि कहीं ना कहीं जो अपराध बेलगाम हो रहा है, अब लगता है हाथ में पकड़ना मुश्किल है।
नीतीश जी का जो सुशासन की बात करते थे, ये अपना इकबाल खो चुके हैं। मैं पहले भी बोला हूँ, आज भी बोल रहा हूँ, इनका अब अफसरों पर कोई नियंत्रण नहीं है, कोई डीएमएसपी पर नियंत्रण नहीं है। आज के समय में हत्यारा, चोर, डाकू किसी को भी पुलिस से भय नहीं है, मैं आपको बता दूं, इसलिए कि लोगों का गठजोड़ है, बहुत ज़बरदस्त गठजोड़ चल रहा है, आप समझ लीजिए यह बात।
गठजोड़ की बातें कर रहे हैं सुनील सिंह, आप हमारे साथ थे, आरजेडी के एमएलसी हैं। पता नहीं है गठजोड़ आम लोगों को कैसे दिखता है और सरकार की नज़रों से ये गठजोड़ कैसे छुपा हुआ है। बहरहाल इनका कहना है कि मधुबनी में जो घटना हुई है होली के दिन, उसे ये नरसंहार का रूप दे रहे हैं और कह रहे हैं कि वो नरसंहार ही हैं। आप बताइए नरसंहार की परिभाषा क्या होती है? एक जाति के लोगों की तरह तरह गोली मार करके हत्या कर दी जा रही है और इसे हम क्या नाम दें? बहरहाल सवाल तो खड़े हो रहे हैं विपक्ष की ओर से। पटना आईजीएमएस गेट पर भी बीते दिनों आपने देखा कैसे एक व्यक्ति की गोली मारकर हत्या कर दी गई देर शाम। उसके बाद सवाल तो खड़े होंगे। कई सारे अपराध की घटनाएं जो Bihar में हो रही हैं, इसके बाद सवाल खड़ा होना लाजमी है भी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ फेसबुक पेज भी लाइक करें। सत्ता पक्ष भले ही अपना पीठ थपथपा ले, लेकिन विपक्ष हर वक्त अपने सवालों के चाबुक को लेकर सत्ता पक्ष की ओर बढ़ते चला जा रहा है। धन्यवाद।